और एक बड़ी दिक्कत है जो गाड़ी के इंजन में आती है, और भाई साहब ये फर्स्ट सर्विस तक रहने ही वाली है। तो भैया ने आज हमारे पास होंडा की sp 125, तो कुछ टाइम पहले अपन ने इसका रिव्यू किया था, तो आज अपन करने वाले हैं इसका ownershipreview. क्योंकि ये गाड़ी अभी बिल्कुल ही नई है, अभी पन्नी भी नहीं उतरी है। और रीडिंग बता दूंगा आपको एक बार, ये गाड़ी चली है टोटल 514 किलोमीटर ये गाड़ी चली हुई है अभी प्रेजेंट में। तो आज अपन करने वाले हैं 500 किलोमीटर का ownership review with honda sp 125 के साथ में। तो वीडियो को करते हैं अपन स्टार्ट। तो सबसे पहले अपन शुरू करते हैं गाड़ी की कीमत के बारे में। तो ये गाड़ी है जो अभी फ़िलहाल में बिना डिस्क ब्रेक वाला मॉडल है। ये डिस्क ब्रेक वाला मॉडल लगभग एक लाख दस हज़ार के समथिंग आपको पड़ेगा। ये हम बिना फाइनेंस वाली ऑन रोड डिटेल्स बता रहे हैं। और अगर अपन बिना डिस्क ब्रेक वाले मॉडल पे जाएंगे तो वो आपको पड़ेगा एक लाख पाँच हज़ार सात सौ रुपये का। ये अपना बिना डिस्क ब्रेक वाला मॉडल है। अच्छा, ये वाली जो बाइक की कीमत है ये अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग वेरी कर सकती हैं, तो हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए। अब बात कर लेते हैं गाड़ी का एक्सपीरियंस। एक बार मैं बोलूँ अगर मैं खुद, तो भाई साहब फैबुलस, मज़ा आ गया गाड़ी को चला के। मतलब इसमें बहुत ही कम मिनिमल सी दिक्कतें आई हैं, उसके बारे में मैं अब आगे बात करूंगा। फिलहाल मैं अपन गाड़ी के टायर के बारे में बात कर लेते हैं। ये मिलने वाले हैं आपको ट्यूबलेस अस्सी सौ अठारह के आपको टायर साइज मिल जाएंगे। फ्रंट टायर में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। यहाँ पे अगर आप डिस्क ब्रेक वाला मॉडल लोगे तो आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएगा। यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं और यहाँ पे टेलीस्कोपिंग फ्रंट में सस्पेंशन मिल जाते हैं। सस्पेंशन बहुत ही शानदार है। आप ब्रेकर्स पे जाओ, आप ऊबड़ खाबड़ रास्ते में जाओ, आपको भाई साहब मज़ा आ जाएगा। मतलब ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं है, ज़्यादा स्टेप नहीं है सस्पेंशन, बढ़िया सस्पेंशन का इस्तेमाल किया गया है। लाइट्स की बात कर लेते हैं तो ये मिलने वाली है आपकी लो बीम और ये मिलने वाली है हाई बीम। ये लाइट आपको परमानेंट जलती रहती है और यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। अब लाइट की बात कर लें तो लो बीम का थ्रो भाई बहुत शानदार है और हाई बीम जो है थोड़ी सी ऊपर की तरफ जाती है, तो जब इसकी सर्विसिंग का टाइम आएगा पहली वाली तो इसको थोड़ा सा एडजस्ट करा दूंगा। बाकी एक और दूसरी गाड़ी मैंने देखी है हाई बीम काफ़ी दूर तक जाती है, मतलब सेटिस्फाई है, आप चला सकते हो रात रात में, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको मिलने वाला है काउल, और लोग कहते हैं कि भाई साहब प्लास्टिक का है, ये टूट सकता है या नहीं टूट सकता है। काफ़ी मजबूती के साथ लगाया गया है और बहुत शानदार लगता है। एक और चीज़ की बात करें तो ये वाला पार्ट जो है ये प्लास्टिक का मिलने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से सही है। जैसे गाड़ी लंबी चल रही है तो इंजन गर्म हो रहा है, तो अगर आपका पाँव, अगर ये मेटल का होता तो पाँव आपका लगता तो हो सकता जल जाता। ये प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया तो यार काफ़ी सही है। जहाँ तक लेग गार्ड की बात करें तो यार थोड़े से मेरे हिसाब में थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए था। बाकी ओवरऑल ठीक है, क्योंकि आप देखो ना काउल यहाँ पे लगा हुआ है और अगर आप सीट भी मिलाओ तो काउल ज़्यादा बाहर निकलेंगे, लेग गार्ड थोड़े से अंदर हो जाएंगे। भाई साहब ये पाँव को बचाने के लिए होते हैं, तो मेरे हिसाब से इसको थोड़ा सा लेग गार्ड को बाहर की तरफ होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं मेनली मीटर के बारे में या गाड़ी के फीचर्स के बारे में। तो जब इसको आप चालू करोगे ना, कोई भी दिक्कत समझ में नहीं आएगी। गियर बताएगा, फ्यूल बताएगा, ट्रिप बताएगा, टोटल रनिंग बताएगा और माइलेज भी बताएगा। अब माइलेज की मेनली बात कर लेते हैं। कई लोग कहते हैं कि मीटर में डिफेक्ट है या माइलेज गलत बताती है, तो मेरे हिसाब से ऐसा कुछ नहीं है, मात्र एक दो किलोमीटर का ही ऊपर नीचे अंतर होता है, बाकी माइलेज लगभग करेक्ट बता देती है। और भाई साहब कभी कभी देखो यार, अभी हमने देखा यार, जैसे आपको बार बार दिखा रहे हैं, ये देखो कभी कभी यार गाड़ी की रेंज रेंज ही गायब हो जाती है। ये थोड़ी सी कमी लगी गाड़ी की, मैं रेंज ही नहीं बताती है कि कितनी गाड़ी आपको चलेगी, जबकि इसमें फीचर है कभी कभी रेंज बताती है गाड़ी। साइलेंट स्टार्ट बहुत ही शानदार तरीके से वर्क कर रहा है, हाई लो बहुत शानदार है, इंडिकेटर्स बढ़िया काम करते हैं और हॉर्न कुछ इस तरीके से होता है। इंडिकेटर्स की बात कर लेते हैं तो यार फ्लेक्सिबल इंडिकेटर्स देना चाहिए आपको, नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर्स दे रहे हैं। तो वैसे इस रेंज में फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिलना जरूरी है, क्योंकि प्लेटिना हंड्रेड तक में आपको फ्लेक्सिबल इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। मेन अट्रैक्शन की बात कर लेते हैं तो ये है अपना इंजन जो एक सौ पच्चीस सीसी का है, ten point nine eight B H P निकालता है। भाई साहब पावर में कोई कमी नहीं है, पिकअप में कोई कमी नहीं है और स्पीड की बात करें तो यार झटके से स्पीड पकड़ जाती है, क्योंकि गाड़ी को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप नई गाड़ी लेके आ रहे हो तो ऐसा नहीं कि आप अस्सी नौ अस्सी नब्बे चला दो, तेज़ चला दो, भाई साहब मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो फिलहाल में गाड़ी को आप चालीस से पचास से ऊपर बिल्कुल भी ना चलाएं, नई गाड़ी है। ब्रेक्स की बात कर लें तो ब्रेक्स काफ़ी सही है और गाड़ी की हैंडलिंग की बात करें तो भाई साहब हैंडलिंग बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे आप देखो ना तो गाड़ी बहुत ही ज़्यादा ह्यूज लग रही है, लेकिन ओवरऑल अगर अपन हैंडलिंग की बात करें तो काफ़ी शानदार हैंडलिंग गाड़ी प्रोवाइड करा देती है। यहाँ पे S P one twenty five की ब्रांडिंग मिल जाती है। और बैक लाइट की बात करें तो ये भी आपको हेलोजन में ही मिलने वाली है। ये देखो, ये देख रहा है इसका बल्ब, ये भी हमारे हिसाब से एलईडी देना चाहिए था। बाकी यहाँ पे देखो नंबर प्लेट फ्लैश करने के लिए यहाँ पे लाइट दी गई है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं। एक और मेनली कमी की बात कर लेते हैं तो वो है गाड़ी के टायर के बारे में। भाई साहब चौड़ा टायर देना चाहिए, लेकिन माइलेज अच्छा देने की एक बजाय पतला टायर ही है, क्योंकि आप इसका कंपटीशन देखो, जैसे ग्लैमर आ रही है एक्सटेक, ठीक है, और नॉर्मल वाली भी। इसके अलावा आती है राइडर 125, इसके अलावा आती है सुपर स्प्लेंडर 125 और इसके अलावा आती है सी टी 125 एक्स। तो भाई साहब यहाँ पे पल्सर, सी टी 125 एक्स और ग्लैमर और राइडर, इनमें आपको मोटा टायर मिलेगा तो इनका माइलेज थोड़ा सा कम हो जाता है। लेकिन sp 125 की बात करें और यहाँ पे बात करें यहाँ पर सुपर स्प्लेंडर की, तो ये काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस कर रही है माइलेज के मामले में, क्योंकि इनमें आपको पतला टायर मिलने वाला है। सीट की बात कर लें तो सीट की कुशनिंग देखो काफ़ी सॉफ्ट है, आप लॉन्ग राइड कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये आपका पियानो ब्लैक फिनिश में हैंडल मिल जाएगा, जो देखने में काफ़ी सही लगता है। गाड़ी की फिट एंड फिनिश काफ़ी सही है और एक बड़ी दिक्कत है जो गाड़ी के इंजन में आती है, और भाई साहब ये फर्स्ट सर्विस तक रहने ही वाली है। तो भाई साहब ये बड़ी दिक्कत है गाड़ी में। इसमें जो गियर शिफ्टिंग करोगे आप, आगे की तरफ करो या पीछे की तरफ करो, भाई साहब गियर अटकते हैं शिफ्ट करने में। कभी आप गियर उतारोगे तब भी अटकेंगे, कभी आप गियर चढ़ाओगे तब भी अटकेंगे। ये गाड़ी में दिक्कत है। बाकी साइड स्टैंड का टॉप बहुत ही शानदार तरीके से वर्क कर रहा है, हैंडलिंग काफ़ी सही है। गाड़ी को आप एक बार उठा के देखो ना भाई साहब, कितनी मतलब ह्यूज लगती है गाड़ी। आ, दिक्कत आपको कोई समझ में नहीं आएगी गाड़ी में। माइलेज की बात कर लें तो माइलेज अभी फ़िलहाल में नई है ना गाड़ी, तो साठ से पैंसठ का तो बहुत आराम से निकाल रही है माइलेज, और इसको मेंटेन करके भी रख रहा है। क्योंकि लोग कहते हैं ना कि जैसा आप गाड़ी को शुरू में बना लो वैसे ही हो जाएगी। आप शुरू में जैसे ही गाड़ी को मेंटेन करके रखोगे ना, गाड़ी आपका वैसे परफॉर्मेंस देगी और वैसे ही आपका साथ देगी। बाकी गाड़ी से ऑफ रोडिंग हो चुकी है। वीडियो आपको अगर आप कमेंट में करोगे तो ऑफ रोडिंग वाली भी वीडियो मैं आपको दे दूंगा, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि गाड़ी से रोज़ ऑफ रोडिंग होती है भाई साहब, खेतों में चल रही गाड़ी और परफॉर्मेंस और माइलेज काफ़ी सही दे रही है। ये हो गया मेरा एक्सपीरियंस 500 किलोमीटर्स का। गाड़ी से मैं बहुत खुश हूँ, मतलब सेटिस्फाइड हूँ, कोई दिक्कत नहीं आई मेरे हिसाब में। तो थोड़ा सा फीचर्स कम है तो चलेगा यार, मतलब राइडर में बहुत ज़्यादा फीचर्स आ रहे हैं ग्लैमर में, लेकिन वो महंगी भी हैं, तो उस हिसाब में तो गाड़ी ठीक है, परफेक्ट पैकेज है मेरे लिए। तो ये हो गया complete ownership review Honda SP 125 का। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब। मिलते हैं वीडियो में, टाटा बाय बाय।